Tejas Classes में आपका स्वागत है। आज हम लोग One-Liners का पार्ट 31 यानी 2901 से 3000 तक के प्रश्न को देखेंगे। आप लोगों में से बहुत लोगों को डाउट था कि सर क्या यही पेपर्स आए हैं पुराने पेपर्स में, मुझे बिलीव नहीं हो रहा है, मुझे ट्रस्ट नहीं हो रहा है, इसलिए मैं आज आपको एग्जैक्ट बुक का ही आपको PDF स्कैन करके लाया हूं। आज आपको इसी से पढ़ाऊंगा ताकि आप समझेंगे इस बुक में कितने गलत होते हैं और आपको आज समझ में आएगा कितने गलती के बाद भी मेरे से कैसे मिस मतलब कहीं ना कहीं रह जाता है या कुछ ऐसा होता है कि अंडू हो जाता है, किसी किसी केस में लिखा रहता है गलती से ही अंडू हो जाता है, ये सब है। यदि आप देखिए इससे पहले यह सीरीज रोज रात आपको 8 बजे 101% अपलोड हो जाता है। यदि आपको नहीं मिलता है तो 8:05 या 8:10 में आप जरूर आके यहाँ से पढ़ लिया कीजिए, 101% अपलोड रहता है। यह सीरीज आपको संडे को नहीं मिलता है। यदि आप 66 BPSC, Bihar Daroga mains, Bihar SSC inter level mains, ASI steno, enforcement daroga, Amin, Bihar police, state, ctet या कोई भी स्टेट लेवल एग्जाम देने जा रहे हैं तो यह वीडियो आपकी ज़िंदगी बदलने वाली है। मैं क्यों ये बात बोलता हूं, ताकि यह सब प्रीवियस ईयर है, आपको समझ में आएगा कि किस सेक्शन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए आज का जो प्रश्न है वह है पैंतालीसवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा यानी BPSC जो 21/4/2002 को हुआ था। तो आपको अब तो ये समझ में आ गया होगा कि मैं एग्जैक्ट क्वेश्चन को ही लेता हूं। चलिए आज का पहला जो प्रश्न है मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूं। देखिए लोकसभा के चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम उम्र कितना है? तो आपको है 25 वर्ष। अगला प्रश्न है भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कौन कार्यपालिका के अधीन रहकर कार्य करती है? तो आपका है विधानपालिका। अगला प्रश्न है राजनीतिक शब्दावली में शून्यकाल का अर्थ क्या है? इसका हो जाएगा प्रश्न उत्तर काल। अगला प्रश्न है कौन अनुच्छेद संवैधानिक प्रावधानों की संघीय संसद या राज्य विधान पालिकाओं द्वारा बनाए गए नियम नियमों कानूनों पर प्राथमिकता प्रदान करता है? तो अनुच्छेद 245। अगला प्रश्न है कानूनी विषयों पर राज्य सरकार को कौन परामर्श देता है? तो आपको एडवोकेट जनरल। अगला प्रश्न है भारत के विभिन्न राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय या क्षेत्रीय दल का दर्जा देने का अधिकार किसको है? तो यह अधिकार आपको चुनाव आयोग को है। अगला प्रश्न है पंचायत की त्रिस्तरीय प्रणाली में क्या आता है? तो ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद। अगला प्रश्न है भारत में किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? तो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के। अगला प्रश्न है आईआरडीपी का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो आईआरडीपी का मुख्य उद्देश्य है ग्रामीण विकास व निर्धनता निवारण। अगला प्रश्न है सापेक्ष निर्धनता का अर्थ क्या है? तो आर्थिक असमानता है। अगला प्रश्न है भारत की नौवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या है? तो देखिए यहाँ पे आपको क्या दिया गया है उन्नीस सौ बानवे से 2002, जबकि जो नौवीं पंचवर्षीय योजना है वो है उन्नीस से 2002। तो आप समझ सकते हैं किस लेवल की यहाँ पे एरर होता है। मैं बोल रहा हूँ जितने भी ईयर दिए गए हैं ना वो 100% नहीं, लेकिन नाइन्टी, नाइन्टी प्लस परसेंट यानी 90 से ज़्यादा परसेंट ये गलत होते हैं, मैंने तो ये देखा है, ठीक है। अगला प्रश्न है, और आप लोग देखो कभी-कभी होता है मैं एरर ठीक कर देता हूँ, लेकिन वो होता है कि अंडू हो जाता है कभी स्लाइड बनाने के क्रम में, तो कभी जब जहाँ पे टाइप होता है ना वहीं पे अंडू हो जाता है, पता ही नहीं चलता है कौन सा प्रश्न गलती हो गया है। और आप लोग इसके लिए आके मुझे बहुत बुरा भला कहते हो। चलो कोई नहीं, खैर जिनका जैसा सोच है उनका अपना सोच है। चलिए अगला प्रश्न है, भारत की नौवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि तो हो गया। अगला प्रश्न है, किसी देश की प्रति व्यक्ति आय किस प्रकार प्राप्त की जाती है? तो राष्ट्रीय आय एवं जनसंख्या दोनों से। अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय आय का आकलन एकत्रित कहाँ से किया जाता है? तो जो सीएसओ है यानी केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, इसके द्वारा। अगला प्रश्न है, रुपयों को अंतिम बार अवमूल्यन कब किया गया था? तो जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे में। अवमूल्यन बोले तो डिग्रेडेड यानी पैसे का वैल्यू कम करना। 2000 जो आपका अभी जो मोदी सरकार ने किया था वो क्या था? वो अवमूल्यन नहीं था, वो एक्सचेंज किया गया था, करेंसी को ही बदल दिया गया था। अगला प्रश्न है, बैंकों द्वारा लाए गए किस भुगतान उपाय को प्लास्टिक मुद्रा के नाम से जाना जाता है? तो है आपका क्रेडिट कार्ड। अगला प्रश्न है, महावीर जैन की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो ये पावापुरी में हुआ था। अगला प्रश्न है, बोध गया में महाबोधि मंदिर बनाया गया जहां क्या हुआ था? तो गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था। अगला प्रश्न है, शुंग वंश के बाद किस वंश ने भारत पर राज किया? तो कण्व वंश ने किया था। और कण्व वंश के संस्थापक, तो आप लोग इसका आंसर कमेंट करके बताना। अगला प्रश्न है, अशोक के शासनकाल में बौद्ध सभा किस नगर में आयोजित किया गया था? तो पाटलिपुत्र में। अगला प्रश्न है, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है? तो राजनीतिक नीतियां पर। अगला प्रश्न है, गौतम बुद्ध को एक देवता का स्थान किस राजा के युग में प्राप्त हुआ था? तो कनिष्क के। अगला प्रश्न है, कुमार संभव महाकाव्य किस कवि ने लिखा? तो कालिदास ने। अगला प्रश्न है, तैमूर के आक्रमण के बाद भारत में किस वंश का वंश का राज स्थापित हुआ? तो सैयद वंश का। अगला प्रश्न है, किस सुल्तान के दरबार में सबसे अधिक गुलाम था? तो फिरोज शाह तुगलक। अगला प्रश्न है, किस सुल्तान ने बेरोजगारों को रोजगार दिलवाया था? तो आपको फिरोज शाह तुगलक हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस मुगल बादशाह ने अंग्रेजों को उनके व्यापार में मदद करने के लिए एक महत्वपूर्ण फरमान दिया था? फर्रुखसियर ने, और वो सुनहरा फरमान था। अगला प्रश्न है, कूका आंदोलन को किसने संगठित किया था? तो गुरु राम सिंह। अगला प्रश्न है, कुंवर सिंह ने अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह का नेतृत्व किस प्रांत से किया? तो बिहार से किया था।
अगला प्रश्न है, अठारह ईस्वी के विद्रोह को किस उर्दू कवि ने देखा? तो मिर्जा गालिब ने। अगला प्रश्न है, कौन अठारह के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन था? तो मौलवी अहमदुल्ला शाह। अगला प्रश्न है, मुंडाओं ने विद्रोह कब खड़ा किया? तो अठारह ईस्वी में। अगला प्रश्न है, भारत संघ के संस्थापक कौन है? तो सुरेंद्र नाथ बनर्जी। अगला प्रश्न है, इलाहाबाद की संधि के बाद रॉबर्ट क्लाइव ने मुर्शिदाबाद का उपदीवान किसे बनाया था? तो मोहम्मद रजा खान को बनाया था। अगला प्रश्न है, कौन सा आयोग अठारह ईस्वी का विद्रोह दमन के बाद भारतीय फौज के नौ संगठन से संबंधित है? तो यह है आपका पील आयोग। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? तो दादा भाई नौरोजी। देखो, इतने आसान प्रश्न जो BPSC में आए हैं वो आपके अब एसएससी और जो सीजीएल का एग्जाम होता है, इन सब प्रश्नों में बिहार पुलिस, बिहार दरोगा में पूछे जाते हैं। आप लोग कहाँ से क्या पढ़ रहे हो नहीं पता, हार्ड क्वेश्चन क्यों देख रहे हो, मुझे तो ये समझ में ही नहीं आता आप लोग वहाँ पे क्यों दिमाग लगा रहे हो। अगला प्रश्न है, जनरल डायर को किसने गोली मारकर हत्या की थी? तो उधम सिंह ने। अगला प्रश्न है, करो या मरो का मंत्र किसने दिया था? तो महात्मा गांधी ने। अगला प्रश्न है, आजाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ की गई थी? तो ये सिंगापुर में किया गया था। अगला प्रश्न है, भगत सिंह, राजगुरु तथा सुखदेव को कब फांसी दी गई थी? तो 23 मार्च 1931 को। अगला प्रश्न है, कैबिनेट मिशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? तो सर पी लॉरेंस के द्वारा। अगला प्रश्न है, इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? तो भगत सिंह ने। अगला प्रश्न है, 7 सितंबर 1942 को श्री योगेंद्र शुक्ल कहाँ लाए गए? तो ये पटना लाए गए थे। अगला प्रश्न है, लक्षद्वीप समूह में कितने द्वीप हैं? यहाँ पे आपको सैंतीस दिया है। अगर मैं इसको स्लाइड में सैंतीस दे देता ना तो आप में से 25 लोग बोलते कि तुमको नहीं आता है, एग्जैक्ट यही वर्ड यूज करते हैं। देखो मेरे दोस्त, मैं बार बार बोलता हूँ कि ऑब्जेक्टिव का मतलब होता है कि आपको चार गलत ऑप्शन में से कौन सबसे कम गलत है उसको चुनना। यहाँ पे 36 ऑप्शन में नहीं था, इसीलिए आपको 37 दिया गया था, जो सबसे कम था तो आपको 37 पे टिक लगा के आना था, नहीं कि एग्जाम से आके बाहर हल्ला करना था कि चार क्वेश्चन गलत है और पांच क्वेश्चन। एसएससी क्या करता है या BPSC, जो नियरेस्ट आंसर होता है उसको सही मान लेता है और रिजल्ट दे देता है, आपका सिलेक्शन नहीं होता है। तो ऐसा नहीं करना है। चलिए अगला प्रश्न है, भारतीय प्रमाणिक समय यानी आईएसटी एवं ग्रीनविच मध्यम समय जीएमटी में कितना अंतर पाया जाता है? तो साढ़े पाँच घंटे का। ये माइनस नहीं है, यह आंसर के साथ ही होता है। अगला प्रश्न है, असम कुल मिलाकर कितने राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेश से घिरा हुआ है? तो ये सात से। अगला प्रश्न है, मैथन, बेल पहाड़ी एवं तिलैया बांध किस नदी पे बनाए गए हैं? तो बराकर। चलिए अगला प्रश्न है, भारत में सर्वाधिक गेहूं उत्पादक राज्य कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश में। अगला प्रश्न है, त्रिवेणी नहर में किस नदी से पानी आती है? तो गंडक से। अगला प्रश्न है, भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र में वन क्षेत्र का प्रतिशत क्या है? जब तब यह था तो तेईस दशमलव सात प्रतिशत था और आज का जो डेटा है वो चौबीस दशमलव पाँच छः प्रतिशत है। अगला प्रश्न है, भकड़ा नांगल बांध किस नदी पर बनाया जाता है? तो बनाया गया है तो यह सतलज नदी पे बनाया गया है। अगला प्रश्न है, झारखंड का लौह अयस्क उत्पादन में सर्वाधिक महत्वपूर्ण जिला कौन सा है? तो आपका सिंहभूम है। चलिए अगला प्रश्न है, कौन सा प्रमुख उद्योग मुरी में स्थापित है? तो एल्युमिनियम उद्योग है। अगला प्रश्न है, भारत में कुल कितने राष्ट्रीय राजमार्ग है और उनकी कुल लंबाई तकरीबन कितनी है? तो देखिए आपको आंसर में क्या दिया गया है और एग्जैक्ट ये पहले का डेटा है इसलिए चौंसठ और चालीस हज़ार है। जो अभी का डेटा है वो टोटल राष्ट्रीय राजमार्ग है वो आपको दो सौ अट्ठाईस है और कितना किलोमीटर है तो एक सौ इकतीस तीन सौ छब्बीस किलोमीटर, ऐसे आप लोग याद कीजिएगा। ऐसा नहीं कि लाख और करोड़ में आप लोग डेटा को याद रखो, एक सौ इकतीस तीन सौ छब्बीस ऐसे याद रखो। अगला प्रश्न है, पृथ्वी परिभ्रमण करती हुई प्रति मिनट करीब कितनी दूरी तय कर लेती है? तो उनचास किलोमीटर। अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे ऊंची चोटियां किस प्रकार के पर्वत में पाई जाती है? तो नवीन मोड़दार पर्वत में। अगला प्रश्न है, एशिया का सबसे बड़ा जलप्रपात हुंडरू किस जगह के पास है? तो यह रांची के पास है। अगला प्रश्न है, विश्व का कौन सा देश मुलायम लकड़ी एवं लकड़ी की लुगदी का सबसे बड़ा उत्पादक एवं निर्यातक है? तो यह कनाडा है। अगला प्रश्न है, शुष्क भूमि के लिए सर्वाधिक उचित फसल कौन सा है? तो आपको मूंगफली हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अफ्रीका की मूलभूत जनजाति पिग्मी किस नदी घाटी के पास में पाई जाती है? तो कांगो। चलिए देखिए अगला प्रश्न है, भारत के किस राज्य में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व पाया जाता है? तो आपको पश्चिम बंगाल था, जबकि क्या होगा, बिहार हो जाएगा। करेक्ट आंसर क्या होगा, बिहार होगा। और बिहार में आपको ग्यारह सौ दो किलो मतलब ग्यारह सौ दो लोग एक किलोमीटर में हैं, तो समझ लो आप। अगला प्रश्न है, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कौन सर्वोच्च है? तो संविधान है। अगला प्रश्न है, देखिए संविधान भी है और कहीं-कहीं जनता भी आपको मिलेगा, तो ऑप्शन में जो होगा आप उसको टिक लगाना। अगला प्रश्न है, बयालीसवें संविधान संशोधन के दस आचार आदेशों को किस नाम से जाना जाता है? तो मौलिक कर्तव्य से। अगला प्रश्न है, राज्यसभा का सभापति कौन होता है? तो उपराष्ट्रपति जी होते हैं। अगला प्रश्न है, राज्य सरकार का कार्यकारी अध्यक्ष संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? तो ये राज्यपाल होते हैं। अगला प्रश्न है, भारत स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कहाँ से थे? तो ये बिहार से थे। अगला प्रश्न है, बिहार में राष्ट्रीय मार्गों की कुल लंबाई कितनी है? तो ये बयालीस नौ सौ तैंतीस। ठीक है, इस डेटा पे मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन है, मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन है, ठीक है, तो आप लोग में से मुझे ज़रूर कंफर्म कीजिएगा कि ये डेटा एग्जैक्ट है या मुझे डाउट है, वो आप लोगों के भी है, क्योंकि मुझे डाउट नहीं है, मैं थोड़ा सा थोड़ा सा मुझे डेटा पे लग रहा है कि बयालीस नौ से तैंतीस नहीं, कुछ दूसरा होना चाहिए, ठीक है। मैं बहुत सारा चेक किया था, बहुत सारा चीज़ को लिया हूँ, तो वहाँ से मैं इसको लिख के दिया हूँ। चलिए अगला प्रश्न है, जमशेदपुर किस नदी के किनारे अवस्थित है? तो स्वर्ण रेखा नदी पे। देखिए इस डेटा के साथ क्या होता है ना, कभी-कभी पुराना डेटा ही हमें आ जाता है, उसका डेट एग्जैक्ट पब्लिश डेट नहीं होता है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। तो आपको कोई नया डेटा हो तो ज़रूर मुझे अपडेट कीजिएगा, मैं उस कॉमेंट को ज़रूर पिन कर दिया करूँगा। अगला प्रश्न है, कौन सा स्थान बिहार में वन जीवन के लिए प्रसिद्ध है? तो बोध गया। अगला प्रश्न है, बिहार के कौन से जिले के कुछ इलाके पश्चिमी बंगाल को दिए गए? पश्चिम तो पूर्णिया और मानभूम। चलिए अगला प्रश्न है, जगत नारायण लाल को किस जेल में भेजा गया था? तो बांकीपुर जेल में। अगला प्रश्न है, रामचंद्र शर्मा किस गांव से थे? तो अमहारा नहीं, ये अमवा गांव से होगा, अमवा, ठीक है। अगला प्रश्न है, जयप्रकाश नारायण किस पार्टी से संबंधित थे? तो समाजवादी। जहां अमवा नहीं होगा वहां पे अमहारा आप लोग कर देना। अगला प्रश्न है, मूल रूप से बिहार शब्द का अर्थ क्या है? तो बौद्ध मठ। अगला प्रश्न है, जापान की क्राउन राजकुमारी का नाम क्या है? तो एइको। अगला प्रश्न है, विकलांगों के लिए जो ओलंपिक किस रूप में जाना जाता है? तो आप देख लो क्या दिया हुआ है, तो ये इसको पैरा ओलंपिक बोलते हैं। अगला प्रश्न है, लिब्राहन जांच कमीशन किससे संबंधित है? तो बाबरी मस्जिद की तोड़फोड़ से संबंधित है। अगला प्रश्न है, अमिता रेड्डी किसकी लेखिका है? तो बिजनेस एज अनयूजुअल के लेखिका है। अगला प्रश्न है, सामाजिक अधिकारिता स्मृति दिवस कब मनाया जाता है? तो यह 20 मार्च को मनाया जाता है। चलिए अगला प्रश्न है, अफगानिस्तान में अमेरिका का सबसे बड़ा धरातलीय ऑपरेशन के रूप में कौन जाना जाता है? तो ऑपरेशन एनाकोंडा को। अगला प्रश्न है, भारत में प्रथम निजी विश्वविद्यालय का नाम क्या है? तो मैत्री सूचना तकनीकी विश्वविद्यालय। अगला प्रश्न है, विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? 15 मार्च को। अगला प्रश्न है, राजस्थान की राजधानी कहाँ है? तो राजस्थान की राजधानी जयपुर है, गुजरात की राजधानी आपको गांधीनगर है। अगला प्रश्न है, पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है? तो आपको द्रव्यमान। अगला प्रश्न है, बल किसका गुणनफल है? तो द्रव्यमान एवं त्वरण का आप जानते हो, यह बराबर क्या होता है? एम ए होता है। चलिए अगला प्रश्न है, त्वरण ज्ञात करने का सही सूत्र कौन सा है? तो ये आपको सही सूत्र है। चलिए अगला प्रश्न है, दो उत्तरोत्तर श्रृंग अथवा दो उत्तरोत्तर गर्त के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? तो तरंग दैर्ध्य बोलते हैं। अगला प्रश्न है, टेलीस्कोप की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? तो गैलीलियो ने। अगला प्रश्न है, इस सदी की शुरुआत में हवाई जहाज का विकास किसने किया था? तो राइट ब्रदर्स ने। अगला प्रश्न है, तीसरे और चौथे समूह के ऑक्साइड का समान गुणधर्म क्या है? तो बेसिक और एसिडिक। अगला प्रश्न है, सल्फर हेक्साफ्लोराइड अणु का आकार कौन सा है? तो अष्टफलकीय। अगला प्रश्न है, कोशिरुक रज्जु में कितनी जोड़ियां तंत्रिका निकलती है? तो आपको 33।
अगला प्रश्न है, प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ पे है? तो कशेरुक रज्जु से। अगला प्रश्न है, थायराइड ग्रंथि से थायरोक्सिन स्रावित करने के लिए उत्तेजित करने वाली अंतःस्रावी हार्मोन कौन सा है? देखो यहाँ पे आंसर में क्या दिया है, अंडवाहिनी में, लेकिन करेक्ट आंसर क्या होगा? टीएसएच, थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन। ठीक है, तो आप सब समझ रहे हो कि कितने आपके, देखो इसमें आपको लगभग 10 से 12 आपको एरर दिख गए होंगे। तो मुझे कितना सोचो कि मैं सारे सेट को देता हूँ, आप लोग बोलते हैं सर 200 दे दीजिए प्रश्न, 300 दे दीजिए। मेरे दोस्त देना बहुत आसान है, लेकिन सोचो इसको करने के लिए समय भी तो होता है, करेक्ट करना है, टाइपिंग में भेजना है, वहाँ से आना है, स्लाइड बनना है, फिर से बहुत सारा चीज़ होना है, तो थोड़ा सा समय का अभाव।